हेलो फ्रेंड्स, आम फलों का राजा है, तो देखते हैं कि ये जो राजा हमारे डॉग के लिए किसी काम का है या नहीं है। यानी आज हम बात करेंगे कि Mango जो होते हैं वो हमारे डॉग के लिए सेफ रहते हैं या नहीं रहते। अब Mango जो होता है मीठा होता है और फलों का राजा तो वो है ही। अब बहुत सी videos के अंदर मैंने ये बताया कि आपको जो मीठी जो चीज़ें हैं ना अपने डॉग को नहीं देनी है, because sugar content आपके डॉग के लिए काफ़ी ज़्यादा मात्रा में रिस्कियर हो सकता है, स्किन इन्फेक्शन क्रिएट करवा सकता है, किसी भी तरह की कोई भी इचिंग से रिगार्डिंग कोई भी इशू हो सकता है। तो हमको Mango देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, इसी के ऊपर एक वीडियो है, छोटी सी एक वीडियो बनेगी, जल्दी से जल्दी मैं सारी बातें एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखना, और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो और आप Mango खाने को पसंद करते हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसका आंसर रहेगा आप अपने डॉग को Mango दे सकते हो, ये बिल्कुल ही सेफ रहेगा आपके डॉग के लिए। माना कि इसके अंदर शुगर कंटेंट होता है, लेकिन इसके अंदर कैलोरीज भी ज़्यादातर पाई जाती है। तो जो Mango होता है, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं, आप अपने डॉग को दे सकते हो, ये आपको पता चल गया कि हाँ सेफ है, आप दे सकते हो। लेकिन आप कंफ्यूज हो जाते हो कि कितना देना है। एक तो पॉइंट ध्यान दो कि आपको अपने डॉग को ये मॉडरेट क्वांटिटी के अंदर देना है, यानी ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं देना। आपको हफ्ते में एक या दो बार ही अपने डॉग को ये खिलाना है। आप नाइट के टाइम खिला सकते हो because digestion अच्छे से हो जाएगा, फिर मॉर्निंग में फ्रेश होके वो नॉर्मल उसकी जो लाइफ जो डाइट है वो चलती रहेगी, ठीक है। और साथ में ये बता दूं मैं आपको, अब जैसे जो आम जो खाते हैं ना हम, आम को एक तो अच्छे से आपको छीलना है, उसको जो, जो छिलके होते हैं ना, छिलके समेत मत दे देना डॉग को, छिलके को पहले आपको छीलना है। छीलने के बाद जो स्पाइसेस जो होती है ना, उसके जो अंदर जो काटी जाती हैं, जो वो जिसको देसी लैंग्वेज में बोलते हैं ना फाड़ी या पीसीज आप बोल सकते हो, उनको ही आपको अपने डॉग को सर्व करना है। आप दो या तीन अपने डॉग को सर्व कर सकते हो, इससे ज़्यादा मत करना, प्रॉब्लम हो जाएगी। स्पेशली अगर मैं इसकी खासियत बताऊं, एक तो Mango टेस्टी होता है, जैसा कि हमको ही पता है गर्मियों का सीजन है, हम खाते हैं। जैसे हमारे घर में जब भिंडी जो बनती है ना, मेरी फेवरेट सब्जी है भिंडी, तो भिंडी के बाद ना आम खाना ना बहुत ज़्यादा प्रिय है मुझे, यानी मेरी पूरी फैमिली में सबको अच्छा लगता है, मुझे भी अच्छा लगता है, आपको भी अच्छा लगता होगा। तो Mango के अंदर शुगर है तो मीठा होता है, बड़ा ही अच्छा है। स्पेशलिटी इसके अंदर यह है, इसके अंदर विटामिन पाया जाता है और साथ में ही इसके अंदर फाइबर कंटेंट काफ़ी ज़्यादा रिच होता है। अब ये जो फाइबर कंटेंट आपके डॉग की बॉडी के अंदर रिक्वायरमेंट क्रिएट करता है, क्यों? Because हमारे जो डॉग जो होते हैं ना, उनको डाइजेशन से रिलेटेड इशू रहता ही है। कभी उनकी लूज पूप आनी स्टार्ट हो जाती है, यानी लूज स्टूल या लूज मोशन होने स्टार्ट हो जाते हैं, तो आपने देखा होगा। लेकिन जो हाई फाइबर वाले जो भी जो फूड होते हैं, जिनके अंदर फाइबर कंटेंट काफ़ी ज़्यादा हाई होता है, वो आपके डॉग की बॉडी के अंदर थोड़ा कॉन्स्टिपेशन करवाने की कोशिश करेंगे। अगर लूज मोशन है तो उसको कॉन्स्टिपेट करेंगे, उसको कम कर देंगे और आपके डॉग में थोड़ी सी कॉन्स्टिपेशन होनी स्टार्ट हो जाएगी, जो कहीं ना कहीं हद तक आपके डॉग के लिए सेफ रहती है as compare to loose motion के लिए। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि बिल्कुल सेफ है, विटामिन है और काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल भी रहेगी, हाई फाइबर कंटेंट है और एक हाई कैलोरीफिक वैल्यू है इसकी।
यानी कैलोरीज काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है। अगर आपका डॉग डायबिटीज से सफ़र कर रहा है तो उसमें भी आप दे सकते हो और साथ में ही ओबेसिटी को भी कम करने में हेल्पफुल है। लेकिन ज़्यादा क्वांटिटी में आपको बिल्कुल नहीं देना, वरना डायबिटीज़ भी करवा देगा और ओबेसिटी भी हो जाएगी, क्योंकि मीठा है तो मीठा मोटापा तो होना ही है मीठा खाने से। साथ में इसके अंदर कैलोरीज होती है, जैसे कि मैंने बताया आपका जो डॉग है बिल्कुल ही एक्टिव रहेगा और अपने आप को एक राजा की तरह फील करेगा, बिकॉज वो राजा कोई तो खा रहा है ना। तो ये प्रूफ हो चुका है कि आम फलों का राजा है, वो हमको तो पता है, लेकिन हमारे डॉग के लिए भी राजा ही है, उसका कोई भी नुकसान नहीं होने वाला। लेकिन आपको मॉडरेट क्वांटिटी में देना है। जैसे ही आपने ज़्यादा क्वांटिटी उसकी की, आपके डॉग को लूज स्टूल, लूज मोशन या डायरिया जैसी प्रॉब्लम होनी स्टार्ट हो जाएगी। और स्पेशली एक बात मैं आपको ये बता दूं, आपको आम कम खाने हैं, बिकॉज कई बार आपने देखा होगा कि हम देसी लैंग्वेज में बोलते हैं कि आम ना बहुत ज़्यादा गर्म होते हैं। उससे क्या होता है, जैसे हम आम खा लिया, हमने ज़्यादातर क्वांटिटी में खा लिया, तो हमारे फेस के ऊपर पिंपल्स वगैरह आने स्टार्ट हो जाते हैं। तो आपको थोड़ा पिंपल से प्रिवेंशन रखनी है, तो जो ये Mango जो है ना आपको थोड़ा कम करना है। आप अपने डॉग को दे सकते हो, लेकिन वो भी मॉडरेट क्वांटिटी में। आई थिंक आपका ये डाउट भी क्लियर हो गया होगा, बिकॉज छोटी सी एक वीडियो थी और ये काफ़ी अच्छा एक टॉपिक मुझे लगा, मेरे ओपिनियन से अच्छा लगा, क्योंकि इस समर सीजन के दौरान हम Mango खाते हैं तो हमको ये पता होना चाहिए ना कि क्या हम हमारे डॉग को Mango दे सकते हैं या नहीं दे सकते। बिकॉज जब हम Mango खा रहे होते हैं तो हमारा डॉग बेचारा हमारे मुंह की तरफ देख रहा होता है कि काश एक पीस मुझे भी दे दे ये, लेकिन आप सोचते हो नहीं ये मीठा है मैं नहीं दूंगा। तो ये आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि आप अपने डॉग को बेनिश्चित दे सकते हो, लेकिन रेगुलर नहीं देना, हफ्ते में एक या दो बार ही आपको देना है। तो मैं आशा करूंगा आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, लेकिन फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना। अगर और आप videos चाहते हो इन टॉपिक्स के ऊपर तो प्लीज जो टॉपिक्स हैं वो अब मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।